Hello friends, welcome back. आज हम कुछ CGL Mains 2016 में आए हुए कॉमन एरर्स की बात करने वाले हैं। जैसे कि आप सबको पता है कि CGL Tier 2 का एग्ज़ाम आने वाला है। Okay, so let's see, here is first question. In my opinion a pencil is always more preferable to a pen. मेरे हिसाब से एक पेंसिल है वो हमेशा क्या है, मोर प्रीफरेबल रही है टू अ पेन। तो जो मोर है वो भी क्या है, एक कंपेरेटिव डिग्री है, और जो प्रीफर है वो भी एक कंपेरेटिव डिग्री है। तो दो कंपेरेटिव डिग्री एक साथ तो आ नहीं सकती हैं। तो यहाँ पे मोर क्या है, गलत है। तो यहाँ पे in my opinion a pencil is always preferable to a pen होना चाहिए। ओके, तो यहाँ पे किस पार्ट में एरर है, तो यहाँ पे सी पार्ट में एरर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the climate of Mumbai is better than Hyderabad. The climate of Mumbai, climate of Mumbai की बात कर रहा है, is better than Hyderabad. यहाँ पे कह रहा है कि जो मुंबई का क्लाइमेट है वो हैदराबाद से अच्छा है, अधिक अच्छा है, लेकिन यहाँ पे हैदराबाद नहीं, हैदराबाद के क्लाइमेट से कंपेरिजन होगा, तो तब climate of Mumbai is better than that of Hyderabad होगा। तो यहाँ पे किस पार्ट में एरर है, सी पार्ट में एरर है। ओके, नेक्स्ट है, the best known leader among them were Mahatma Gandhi, Sardar Patel and Jawaharlal Nehru. मतलब कि कुछ बेस्ट लीडर्स थे, उनमें से जो कुछ लीडर हैं वो कौन-कौन से हैं, महात्मा गांधी, सरदार पटेल और जवाहरलाल नेहरू। तो जो the best known leaders होगा, यहाँ पे क्या होगा, the best known leaders among them, और वर लगा है तो सब्जेक्ट हमारा प्लूरल होना चाहिए, तो यहाँ पे फर्स्ट पार्ट में एरर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the burglar stole all the money in the house but surprisingly missed the jewelleries in the locker. Burglar ने सारी पैसे चुरा लिए, लेकिन उसने क्या किया, ज्वेलरीज का जो लॉकर था उसे मिस कर दिया। तो यहाँ पे ज्वेलरीज जो होता है, ज्वेलरी जो है एक अनकाउंटेबल noun है जिसे हम काउंट नहीं कर सकते, इसलिए उसका प्लूरल नहीं बनता है। तो यहाँ पे मिस्टेक क्या है, ज्वेलरीज के स्थान पर ज्वेलरी होगा, तो सी पार्ट में एरर हो जाएगा। नेक्स्ट है हमारा, owing to the disturbing noise the speaker was forced to adjourn the meetings. अब देखिए यहाँ पे किस पार्ट में एरर है, owing to the disturbing noise the speaker was forced to adjourn the meetings. जो स्पीकर है वो force to adjourn the meeting, meeting जो है यहाँ पे नहीं होगा, यहाँ पे क्या होगा, मीटिंग होगा, क्योंकि जो मीट एक टाइम पे एक ही मीटिंग हो सकती है, और क्या यहाँ पे मीटिंग्स का प्लूरल नहीं बनेगा, मीटिंग होगा। ओके, तो कौन से पार्ट में एरर है, सी पार्ट में एरर है। नेक्स्ट है, no one wants to drive to work any more because of traffic jams at rush hour. No one wants to drive to work any more because of traffic jams at rush hour. देखो यहाँ पे इस सेंटेंस में क्या कोई एरर लग रही है आपको? कोई एरर नहीं है इसमें, ठीक है। इसमें क्या होगा, नो एरर होगा, ये एकदम करेक्ट है। और जो नो एरर वाले होते हैं उसमें हमें ज़्यादा ध्यान देने की जरूरत है, क्योंकि सबसे ज़्यादा मिस्टेक वहीं होती है। ऐसा लगता है कोई ना कोई एरर होगी, लेकिन यहाँ पे कोई एरर नहीं है। ओके, नेक्स्ट है as they climb higher the air became cooler. As they climb higher the air became cooler, यहाँ पे हमें एरर ढूंढना है। As they climb higher the air became cooler, became मतलब कि यहाँ पे पास्ट की बात कर रहा है और यहाँ पे क्लाइंब लगा हुआ है, तो यहाँ पे क्लाइंब की जगह में क्या हो जाएगा, क्लाइम्ड हो जाएगा, एज दे क्लाइम्ड, तो यहाँ पे ए पार्ट में एरर हो जाएगी। नेक्स्ट है Ram has no taste in classical music. Ram has no taste in classical music, तो टेस्ट इन नहीं होता है, टेस्ट फॉर होगा। किसी चीज़ के लिए रुचि दिखाने के लिए हम टेस्ट फॉर का यूज़ करते हैं। तो Rama has no taste for classical music, तो यहाँ पे इन की जगह पे क्या हो जाएगा, फॉर हो जाएगा। ओके, नेक्स्ट है हमारा a unique feature of a mobile phone is that it enables seamless telephone calls even when the user are moving around wide areas. अब इसमें हमको देखना है कि किस पार्ट में एरर है। A unique feature of mobile phone, इस पार्ट में तो कोई एरर नहीं है, is that it enables seamless telephone calls even, यहाँ पे भी सिंगुलर सब्जेक्ट है तो सिंगुलर वर्ब का यूज किया गया है। When the user are moving around wide areas, अब यहाँ पे यूजर के बाद में आर कैसे आ सकता है, क्योंकि तो सिंगुलर सब्जेक्ट है, तो यहाँ पे हम आर की जगह पे इस का यूज करेंगे, तो किस पार्ट में एरर हो जाएगा, सी पार्ट में एरर हो जाएगा। Okay, got it. Next है हमारा my father though old goes everywhere by foot. मेरे पिताजी यद्यपि बूढ़े हो गए हैं लेकिन वो सभी जगह कैसे जाते हैं, पैदल जाते हैं। तो बाय फुट की जगह पे हम ऑन फुट का यूज़ करेंगे, क्योंकि पैदल जाने के लिए हम हमेशा ऑन फुट का यूज़ करते हैं। तो यहाँ पे सी पार्ट में एरर हो जाएगा। ओके, नेक्स्ट है हमारा you better consult a doctor immediately. You better consult a doctor immediately. अब देखो इस सेंटेंस में आपको कोई एरर लग रहा है, एक सब्जेक्ट, सब्जेक्ट के बाद में सब्जेक्ट आता है, उसके बाद में बेटर, और बेटर के बाद में हमेशा we one का यूज़ करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे ये रूल फॉलो हो रहा है। देखो you better, उसके बाद सब्जेक्ट, उसके बाद बेटर, बेटर के बाद में कंसल्ट, मतलब we one का यूज़ किया गया है, तो ये क्या है, इसमें नो एरर है, ये एकदम करेक्ट है। नेक्स्ट है Ann receive the promotion instead of Susan as Ann is senior than Susan in age though Susan had work there before Ann. तो हम बहुत अच्छे से जानते हैं और हमेशा से पढ़ना है कि सीनियर, जूनियर, सुपीरियर, इन सब के बाद में हमेशा टू का यूज़ करते हैं, तो सीनियर then की जगह पे सीनियर टू हो जाएगा, तो यहाँ पे बी पार्ट में एरर है। ओके, नेक्स्ट है हमारा the officer has given orders to his soldiers yesterday. The officers has given orders to his soldiers yesterday. यहाँ पे यस्टरडे लगा हुआ है। जब कोई एक ऐसा वर्ड यूज होता है जहाँ पर uh, जो मतलब पास्ट के बारे में बात कर रहा है तो वो हमेशा सेंटेंस जो है वो पास्ट इंडेफिनिट में ही बनता है, लेकिन यहाँ पर हैज़ लगा है तो यहाँ पे हैड हो जाएगा, ठीक है। लेकिन ये इसमें सेकेंड पार्ट में भी एरर माना जाएगा। वैसे हम यहाँ पे हैज़ की जगह पे हैड का यूज़ करेंगे, ठीक है। वैसे यहाँ पे क्या होना चाहिए, पास्ट इंडेफिनिट में होना चाहिए। The officer gave orders to his soldiers yesterday, ठीक है। नेक्स्ट है when you are in doubt about your best friend's loyalty you can not help being disappointed. When you are in doubt about your best friend's loyalty you can not help being disappointed. अब इस, इसमें आपको क्या एरर लग रहा है? When you are in doubt, A part में तो कोई एरर नहीं है। अबाउट योर फ्रेंड्स लॉयल्टी, आपके फ्रेंड्स की लॉयल्टी पर you can not help being disappointed, इसमें क्या है, नो एरर है। क्या है, नो एरर है, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा scarcely had he gone then I remembered his name. तो इसमें, अ, इस सेंटेंस में क्या एरर हो जाएगा? स्कार्सली, हार्डली, इनके बाद में हम हमेशा व्हेन का यूज़ करते हैं, तो then की जगह पे क्या होगा, व्हेन होगा। क्या होगा, व्हेन होगा, ठीक है। Were I the president I would award you a title. Were I, uh, were I the president I would award you a title. यहाँ पे, अ, जो इस तरह से सेंटेंस होते हैं जिनमें इमेजिनरी सेंटेंस होते हैं कि काश मैं प्रेसिडेंट होता तो मैं तुम्हें एक, अ, टाइटल, मतलब अवार्ड के रूप में एक टाइटल देता, ये कह रहा है, तो ये वर मतलब पहले भी लग सकता है, नो प्रॉब्लम, इसमें कोई एरर नहीं है, ठीक है। Were I the president I would award you a title. One of my friend has gone to Canada. अब यहाँ पे one of my friend, one of के बाद में हमेशा क्या आता है, प्लूरल आता है यहाँ पे, ठीक है, प्लूरल सब्जेक्ट यूज होता है, तो वन ऑफ माई फ्रेंड्स होगा यहाँ पे, ठीक है। One of my friends has, मतलब मेरे दोस्तों में से जो एक दोस्त है वो कनाडा ग-, गया है, ठीक है, तो यहाँ पे वन ऑफ माई फ्रेंड्स होगा, तो ए पार्ट में एरर हो जाएगा। नेक्स्ट है Florence Nightingale was called lady with the lamp. तो यहाँ पे किस पार्ट में एरर है, फ्लोरेंस नाइटिंगेल वॉज कॉल्ड, यहाँ तक तो बिल्कुल सही है, लेकिन, अ, एक डेफिनेट आर्टिकल का यूज होगा यहाँ पे, है ना। Florence Nightingale was called the lady with the lamp, the lady with the lamp होगा यहाँ पे, ठीक है, तो सी पार्ट में एरर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा they will leave the office at six and reach at home by seven. हम हमेशा से जानते हैं कि होम के पहले एट का यूज़ नहीं करते हैं, क्योंकि होम जो है, अ, एक एडवर्ब है, ठीक है, अ, और होम के पहले एट का प्रयोग हम नहीं करते हैं। They will leave the office at six and reach home by seven, तो यहाँ पे सी पार्ट में एरर हो जाएगा। नेक्स्ट है हमारा the new lecturer seems to be very popular with most of the class, ठीक है, the new lecturer seems to be very popular with most of the class. इस सेंटेंस में आपको कोई एरर समझ में आ रहा है? The new lecturer seems to be, मतलब सब्जेक्ट हमारा क्या है, सिंगुलर है, तो यहाँ पे सीम्स मतलब सिंगुलर वर्ब का यूज किया गया है। To be very popular with, popular के बाद में हमेशा वर्ब, अ, प्रीपोजिशन विद लगता है, नो प्रॉब्लम, तो इसमें नो एरर है, ठीक है, नो एरर हो जाएगा। The museum's revolving doors stop the crooks as they jam halfway round.
The museum's revolving doors stop, ये पास्ट टेंस की बात कर रहा है और यहाँ पे हमने दे के बाद में प्रेजेंट में बनाया हुआ है, तो यहाँ पे जैम की जगह पे जैम्ड होना चाहिए। तो the museum's revolving doors stop the crooks as they jam half way round, तो यहाँ पे सी पार्ट में एरर हो जाएगा। नेक्स्ट है हमारा he had no excuse for attacking that old man. जैसे I have no money, he had no excuse, तो इसके बाद हमेशा noun का यूज़ करते हैं, ठीक है। और ये एक्यूज ये क्या है, एक वर्ब है, तो वर्ब की जगह पे क्या होना चाहिए, noun होना चाहिए। तो he had no accusation for attacking that old man, तो यहाँ पे बी पार्ट में एरर हो जाएगा। नेक्स्ट है हमारा mothers keep on to encouraging their children to study. तो हमें समझ में आ रहा है कि टू लगा हुआ है और जीरन फॉर्म है, ऐसा तो हो ही नहीं सकता, पॉसिबल ही नहीं। अगर टू है तो उसके बाद में, उसके बाद में क्या होना चाहिए, we one होना चाहिए, वर्ब का बेस फॉर्म होना चाहिए। लेकिन यहाँ पे मदर्स कीप ऑन और कीप ऑन है तो टू तो आ ही नहीं सकता। Mothers keep on encouraging their children to study यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा, तो बी पार्ट में एरर है। नेक्स्ट है हमारा Mohan wishes he will be richer. Mohan wishes he will be richer. जब हम विश करते हैं कि ऐसा हो जाए, I wish you will pass the exam, तो you will, will नहीं, मतलब वहाँ पे हमेशा वुड का प्रयोग करेंगे। मतलब कि जब विश आएगा तो उसके बाद में हम हमेशा पास्ट का, पास्ट की फॉर्म लगाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पर विल की जगह पे क्या हो जाएगा, वुड, क्योंकि वो ऐसा सोचता है कि ऐसा होता या ऐसा हो जाए, ठीक है। तो यहाँ पे हम वुड लगाते हैं। I am not familiar with all the important places in this town. I am not familiar with all the important places in this town although I had been living here for 2 years. तो यहाँ पे किस पार्ट में एरर है, I am not familiar with all the important places in this town although I had been living here for 2 years. तो यहाँ पे I had been नहीं होगा, क्यों? क्योंकि यहाँ पे हम प्रेजेंट की बात कर रहे हैं और यहाँ पे हम पास्ट की बात कैसे कर सकते हैं, तो यहाँ पे भी प्रेजेंट फॉर्म होना चाहिए। तो यहाँ पे हैड की जगह पे क्या हो जाएगा, हैव हो जाएगा। तो I have been living here for 2 years हो जाएगा, ओके। तो मतलब सी पार्ट में एरर है। नेक्स्ट है हमारा the receptionist gave us much information which we needed. Information, हम जानते हैं कि जो इन्फॉर्मेशन है वो एक अनकाउंटेबल noun है, ठीक है, इसलिए इसका प्लूरल नहीं बनेगा। The receptionist gave us, gave us pieces of information हम कह सकते हैं, लेकिन वहाँ पे भी हम इंफॉर्मेशंस नहीं करेंगे, ठीक है। तो the receptionist gave us information which we needed, ठीक है। तो यहाँ पे करेक्ट, uh, मतलब एरर किस पार्ट में है, बी पार्ट में एरर हो जाएगा।
नेक्स्ट है हमारा every day we hear about senior citizens being robbed and even kill in cold blood. ठीक है, everybody we hear, hear about senior citizens being robbed, मतलब उनको मार दिया जाता है, एंड इवन किल्ड, तो यहाँ पे किल्ड होना चाहिए, और उनको, अ, मतलब लूटा जाता है और जान से मार दिया जाता है, तो किल की जगह पे क्या हो जाएगा, किल्ड हो जाएगा, तो सी पार्ट में एरर हो जाएगा। कौन से पार्ट में एरर है, सी पार्ट में एरर है। ठीक है, नेक्स्ट है हमारा Ravi Shankar's performance was given a standing ovation by the people who has come to hear him. Ravi Shankar's performance was given a standing ovation by the people. People जो ये पीपल है इसके बाद जो हु का यूज हुआ है वो इसी के लिए हुआ है, तो यहाँ पे सिंगुलर सब्जेक्ट नहीं आएगा, क्या आएगा, हैज की जगह पे हैव आएगा। ओके, तो सी पार्ट में एरर है। नेक्स्ट है हमारा people are wanting to see the home town. यहीं से हमें समझ में आ रहा है कि वांटिंग जो वांट होता है ये हमेशा क्या है, इसका मतलब प्रेजेंट में बनाएंगे, एक, मतलब अनकंटिन्यूअस वर्ब है। कैसी है, अनकंटिन्यूअस वर्ब, तो यहाँ पे पीपल वांट्स हो जाए, सॉरी पीपल वांट हो जाएगा, people want to see the home town win the game, तो ए पार्ट में एरर है। नेक्स्ट है हमारा he was elected as chairman of the college. यहाँ पे एक रूल होता है कि कुछ ऐसे जो, जो एडवर्ब एज होता है वो named, elect, think, consider, call और अपॉइंट, मेक, चूज, इनके बाद में एज का प्रयोग हम नहीं कर सकते। जैसे अपॉइंटेड एज बोलते हैं, कंसीडर्ड एज बोलते हैं, तो इनके बाद हम एज का यूज़ नहीं करते। ये कुछ वर्ब होती हैं named, elected, think, considered, called, make, है ना, ये कुछ वर्ब जो होती हैं इनके बाद हम एज का यूज़ नहीं करते हैं। तो यहाँ पे एज यहाँ पे गलत है। He was elected chairman of the college. और कुछ वर्ब होती है उनके बाद हमें एज का प्रयोग करना जरूरी होता है, जैसे regard, regarded as, described as, define as, treat as, view as, known as. ठीक है, नेक्स्ट है यहाँ पे candidates present in the examination hall should make use with such opportunities. Candidates present in the examination should make, ठीक है, यहाँ तो सही है, कोई एरर नहीं है। यूज विथ सच, यहाँ पे यूज ऑफ होगा, यूज के बाद विथ नहीं आएगा प्रीपोजिशन में, ठीक है, तो यूज ऑफ सच अपॉर्चुनिटीज हो जाएगा, तो सी पार्ट में एरर है। नेक्स्ट है हमारा he said that it was the first time that such a trick is discovered. He said that it was the first time, it was the first time that such a trick is discovered. यहाँ पे he, he said that it was the first time, यहाँ पे कोई एरर नहीं है, दैट सच अ ट्रिक। अब यहाँ पे देखो सच अ ट्रिक और उसके बाद इस, यहाँ पे पास्ट की बात कर रहे हैं तो यहाँ इज नहीं होगा, यहाँ पे क्या हो जाएगा, वाज हो जाएगा। He said that it was the first time that such a trick was discovered, तो सी पार्ट में एरर है। I saw his unbelievably really quite delightful cottage. I saw, देखो अनबिलीवेबली का मतलब भी वही है, रियली का मतलब भी वही है और क्वाइट का मतलब भी वही है, तो यहाँ इन तीनों में से कोई एक ऑब्जेक्ट ही यहाँ पर आएगा। ओके, तो हम यहाँ पे, अ, बी पार्ट में एरर है, I saw his unbelievably delightful cottage होना चाहिए, ठीक है, तो यहाँ पे बी पार्ट में एरर है। नेक्स्ट है यहाँ पर I was shocked, I was shocked to see how much my grandmother had aged since the last time we visited her. अब यहाँ पे देखो, I was shocked to see how much my grandmother had aged, यहाँ पे, अ, टेंस में जो हम देखें तो यहाँ पे प-, पास्ट में, इधर भी पास्ट में है, और since the last time we visited her यहाँ भी पास्ट में है, ठीक है, मतलब, अ, कोई एरर नहीं है इसमें। सिंस के बाद में पास्ट का, पास्ट टेंस का यूज़ होता है, पास्ट टेंस का यूज़ हुआ है, तो यहाँ पे डी नंबर हो जाएगा, no error. My heart is so full, full for words, तो फुल ऑफ होगा, सिंपली वी नो, है ना, तो my heart is so full of words होगा, ना कि फॉर होगा, तो यहाँ पे ऑफ का यूज़ करेंगे, ठीक है, तो सी पार्ट में एरर हो जाएगा। It is not such a pretty place that I had expected. It is not such a pretty place, यहाँ पे सच अ प्रिटी प्लेस के बाद में दैट की जगह पे एज का यूज़ करेंगे। It is not such a pretty place as I had expected. Okay, तो यहाँ पे, अ, सी पार्ट में एरर हो जाएगा। Okay, the management committee was divided in their opinion. हमने बहुत अच्छे से ये रूल पढ़ा है कि जब डिवाइड की बात करेगा तो वहाँ पे हम प्लूरल की, प्लूरल सब्जेक्ट, अ, वर्ब का यूज़ करते हैं। तो the management committee was divided, जब डिवाइड हो गई तो यहाँ पे वाज का क्या काम है, यहाँ पे हम वर का यूज़ करेंगे, है ना। The management committee were divided in their opinion, so B part में एरर है। नेक्स्ट है हमारा speech was given to man to conceal his thoughts. अब इसमें क्या एरर है, स्पीच वाज गिवन पैसिव में बना हुआ है, पैसिव वाइज में, अ, कोई एरर नहीं है इधर। कंसील की स्पेलिंग में एरर है, C O N C E A L होता है, ठीक है, ये वाला कंसील नहीं होता है, तो यहाँ पे स्पेलिंग एरर है, तो, तो सी पार्ट में एरर हो जाएगा। So thank you for watching guys. और इसके बाद हम नेक्स्ट जो वीडियो करेंगे इसका पार्ट 2, उसमें हम आगे जो, अ, आए हुए एरर्स हैं उन पे बात करेंगे। Okay, so for more videos like share and subscribe to our channel.